हेलो दोस्तों, Pratima GS Academy पे आप सभी का स्वागत है। दोस्तों Current Affairs शुरू करते हैं। आप लोग लाइक करें, अपने दोस्तों को शेयर करें। शुरू करते हैं। आज का पहला पॉइंट है भारत का पहला फ्लोटिंग वित्तीय साक्षरता शिविर। देखिए डल झील में, जम्मू कश्मीर में है ये। डल झील में चलता है एक नाव है शिकारा, एक नाव है ये शिकारा पे पूरा सम्मेलन हुआ है। डल झील में घूम घूम करके और इस शिकारा पे बैठ करके सम्मेलन किया गया, यानी कि वित्तीय साक्षरता शिविर इसे कहा गया। इसका आयोजन किया गया संचार मंत्रालय के डाक विभाग के तहत। संचार मंत्रालय के डाक विभाग के तहत स्थापित किया गया और India Post Payment Bank, India Post Payment Bank ने वित्तीय साक्षरता को बढ़ावा देने के लिए, वित्तीय साक्षरता को बढ़ावा देने के लिए निवेशक दीदी नामक, ये ध्यान रहे, निवेशक दीदी नामक एक पहल के साथ इसकी शुरुआत किया। यानी निवेशक दीदी नामक पहल के साथ शुरुआत किया और यह श्रीनगर में किया गया। कहाँ पे किया गया? श्रीनगर में। श्रीनगर जम्मू कश्मीर की राजधानी है और यह भारत का पहला फ्लोटिंग वित्तीय साक्षरता शिविर आयोजित किया गया। तो यहाँ से जो प्रश्न निकलेंगे, पहला किस मंत्रालय से संबंधित है? तो संचार मंत्रालय। दूसरा विभाग कौन सा है? तो डाक विभाग। उसके बाद में स्थापित किसके सहयोग से किया गया? तो इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक। और इसका जो पहल लॉन्च किया गया वो किस नाम से? निवेशक दीदी के नाम से शुरू किया गया। और ये कहाँ पे किया गया है? श्रीनगर में। श्रीनगर में किया गया है। और ध्यान रहे, शिकारा जरूर याद रखिएगा, क्योंकि जो पूरा सम्मेलन हुआ ये शिकारा पे हुआ। शिकारा एक नाव होता है और इस नाव पे ऐसे छतरी लगे होते हैं, नाव पे छतरी लगे होते हैं और सब लोग बैठे होते हैं। तो ये शिकारा होता है, डल झील पे खूब चलता है, तो उसे शिकारा कहा जाता है। तो इस शिकारा पे ही घूम घूम करके उसी झील में इसका सम्मेलन किया गया। तो ध्यान इसको याद रखिएगा। अगला पॉइंट है, अगला पॉइंट है अंतर्राष्ट्रीय मेला। देखिए, पुस्तक मेला हर साल जो है वैश्विक स्तर पे होता है, कभी कहीं होता है तो कभी कहीं होता है। जो इकतालीसवां संस्करण है, संस्करण अंतर्राष्ट्रीय पुस्तक मेला का, अंतर्राष्ट्रीय पुस्तक मेला का इकतालीसवां संस्करण है। ये यूनाइटेड अरब अमीरात, यूनाइटेड अरब अमीरात का एक शहर है शारजाह। शारजाह एक शहर है और यहाँ पे स्थित है एक्सपो सेंटर। एक्सपो सेंटर तो इसी एक्सपो सेंटर में विश्व का सबसे बड़ा इकतालीसवां पुस्तक मेला का आयोजन किया किया जा रहा है। और इसका जो थीम है, थीम है spread the word, spread the word, spread the word इसकी थीम है इकतालीसवां विश्व पुस्तक मेला का। अब इसमें भारत जो सहयोग ले रहा है, भारत सरकार के सूचना और प्रसारण मंत्रालय के प्रकाशन विभाग द्वारा, याद रहे सूचना और प्रसारण मंत्रालय का जो प्रकाशन विभाग है यह दुनिया के सबसे प्रसिद्ध पुस्तक मेले में भाग ले रहा है। इसका आयोजन इकतालीसवां अंतर्राष्ट्रीय पुस्तक मेले का आयोजन यूनाइटेड अरब अमीरात के शारजाह में स्थित एक्सपो सेंटर में आयोजित किया जा रहा है। या तो पूछेगा किस देश में आयोजित हो रहा है, तो आप बताएंगे यूएई में यानी यूनाइटेड अरब अमीरात में हो रहा है। या पूछ लेगा किस शहर में हो रहा है, तो शारजाह में हो रहा है। या जो और टफ बनाना होगा तो पूछ लेगा कि शारजाह में कहाँ पे हो रहा है, तो एक्सपो सेंटर में इसका आयोजन किया जा रहा है। इसके थीम क्या है? स्प्रेड द वर्ल्ड. इकतालीसवां अंतर्राष्ट्रीय पुस्तक मेले का जो थीम है स्प्रेड द वर्ल्ड है। अगला पॉइंट है फ्रेंड ऑफ लिबरेशन वार सम्मान। देखिए 1970 में पश्चिमी पाकिस्तान और पूर्वी पाकिस्तान दोनों एक ही देश के भाग थे और चुनाव हुआ। जब चुनाव हुआ तो पूर्वी पाकिस्तान के मुजीबुर रहमान, ये शेख हसीना के पिता थे, इन्होंने अवामी लीग अवामी लीग से चुनाव लड़ करके बहुमत हासिल कर लिया, बहुमत हासिल कर लिया। लेकिन जो पश्चिमी पाकिस्तान के लोग थे वो नहीं चाहते थे कि कोई पूर्वी पाकिस्तान का व्यक्ति पाकिस्तान का नेतृत्व करे, ये नहीं चाहते थे। जब नहीं चाहे तो मुजीबुर रहमान को कैद कर लिया गया। जब कैद कर लिया गया तब विद्रोह हुआ और विद्रोह में बांग्लादेश के नाम से एक विद्रोह शुरू हो गया कि हमें स्वतंत्र होना चाहिए। और इस स्वतंत्रता में भारत ने भी साथ दिया था। उस समय हमारे यहाँ की प्रधानमंत्री जो है इंदिरा गांधी जी थी और अमेरिका के सीनेटर थे Edward M Kennedy, Edward M Kennedy. इन्होंने पाकिस्तान के जो पश्चिमी पाकिस्तान है उनको हथियार या अन्य चीज़ें मुहैया कराने से थोड़ा विलंब कर दिया या कहा जा सकता है इनडायरेक्ट मना कर दिया। और पाकिस्तान से पूर्वी पाकिस्तान अलग होकर के एक नया देश बांग्लादेश बना। जब बांग्लादेश बना तो इसे मनाया गया मुक्ति दिवस के रूप में, मुक्ति दिवस के रूप में मनाया गया। और इस मुक्ति दिवस में यानी जो बांग्लादेश को आज़ाद कराने में जिन लोगों ने भी सहयोग किया था, बांग्लादेश समय समय पर उन्हें सम्मानित करता रहा है। तो अभी हाल ही में फ्रेंड्स ऑफ लिबरेशन वार सम्मान से बांग्लादेश की जो प्रधानमंत्री हैं शेख हसीना जी, मुजीबुर रहमान की पुत्री हैं ये, इन्होंने इस सम्मान से एम कैनेडी को सम्मानित किया है। अब यहाँ प्रश्न बनता है कि एम कैनेडी जब इकहत्तर सत्तर में थे तो क्या आज भी विद्यमान हैं? तो मरणोपरांत दिया गया है, मरणोपरांत प्रांत, यानी इनके पुत्र जो हैं वो इस सम्मान को स्वीकार किए हैं। Friends of liberation war Bangladesh के प्रधानमंत्री शेख हसीना ने यह अवार्ड यानी फ्रेंड्स ऑफ लिबरेशन वार सम्मान को अमेरिकी सीनेटर एडवर्ड एम केनेडी को मरणोपरांत मरणोपरांत यह सम्मान दिया है। यह सम्मान बांग्लादेश के मुक्ति सहयोग हेतु इन्हें दिया गया है। मुजीबुर रहमान की अवामी लीग ने बहुमत प्राप्त किया था और उस बहुमत को पश्चिमी पाकिस्तान, ये पश्चिमी पाकिस्तान है और ये पूर्वी पाकिस्तान था बांग्लादेश। तो यहाँ पे यहाँ के लोग नहीं चाहते थे कि मुजीबुर रहमान जी इसका प्रतिनिधित्व करें, तो इसीलिए 1971 में जब युद्ध हुआ और इंदिरा गांधी ने बांग्लादेश को स्वतंत्र देश बनवा दिया। अब एक नया देश ये बन गया, ये इधर हो गए। इसी मुक्ति दिवस के रूप में, मुक्ति सम्मान के रूप में समय समय पर बांग्लादेश के प्रधानमंत्री इसे सम्मानित करते रहते हैं। अगला पॉइंट है वर्ल्ड एनर्जी आउटलुक रिपोर्ट। विश्व ऊर्जा आउटलुक रिपोर्ट जो जारी किया जाता है वह वर्ल्ड एनर्जी एजेंसी के द्वारा जारी किया जाता है। पहला पॉइंट, वर्ल्ड एनर्जी एजेंसी के द्वारा जारी किया जाता है। इन्होंने अपनी world energy outlook outlook report 2022 को जारी किया है और इस रिपोर्ट के प्रचलित नीति सेटिंग पर आधारित है, जो कि जीवाश्म ईंधन को वैश्विक मांग में एक निश्चित स्तर को दर्शाता है। यानी world energy outlook report 2022 world energy agency के द्वारा जारी किया जाता है। तो दोस्तों, मैं अपने क्लास को यहीं पर समाप्त करता हूँ। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।